जब आप शादी से पहले किसी लड़के को देखने जाते हैं तो मन में कई तरह तरह के ख्याल आते हैं। आप सोचते हैं लड़का न जाने कैसा होगा, दिखने में कैसा होगा, नेचर का कैसा होगा, और भी तमाम तरह के सवाल जहन में उठते हैं। लेकिन आप जिस लड़के से मिलने जाए और वो आपकी स्कूटी लेकर ही फरार हो जाए तो आपको कैसा लगेगा? कुछ ऐसा ही मामला लखनऊ में हुआ है। निकाह करने के लिए एक युवती ने युवक से मुलाकात की। इस दौरान युवक जब युवती से मिलने पहुंचा तो उसकी स्कूटी लेकर फरार हो गया। युवती ने थाने में शिकायत दर्ज कराई है। जानकारी के मुताबिक गोमती नगर की रहने वाली शबनम shaadi dot com पर अपने निकाह के लिए लड़के की तलाश कर रही थी। इससे पहले युवती का तलाक अपने पति से हो गया था, जिसके बाद shaadi dot com पर प्रोफाइल बनाकर युवक की तलाश कर रही थी। इस दौरान एक युवक से बातचीत हुई, जिसने अपना नाम सलीम बताया था। अपने आप को रेलवे में सरकारी कर्मचारी बताया था। युवती ने निकाह से पहले बातचीत के लिए युवक को लखनऊ के अंबेडकर पार्क बुलाया। इस दौरान आरोपी ने महिला की स्कूटी ली और पार्किंग करने के बहाने स्कूटी लेकर फरार हो गया। महिला बहुत देर तक इंतजार करती रही। जब युवक नहीं आया तब पीड़ित महिला थाने पहुंचकर युवक के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। डीसीपी गोमती नगर प्रबल प्रताप सिंह के मुताबिक पूरे मामले में महिला से शिकायत पत्र लिया गया है और जांच की जा रही है। युवक की पहले भी शिकायत आ चुकी है, उसकी तलाश की जा रही है। युवक महिला को shaadi dot com पर मिला था और वहीं से यह बातचीत शुरू हुई थी।